यहा लाओ जापी को यहाँ लाओ देखो अब ये देखिया यह इतनी बड़ी टोपी है जापी है अम्रेला है इसके नीचे सब लोग खड़े हैं प्यार से खड़े गुए हैं बाइचारे से खड़े हुए हैं ऐसा असाम हम चाहते हैं अब देखिए इसके इसके अंदर कोई लडाई नहीं हो रही है कोई मारपीट नहीं हो रही है खुशी से सब लोग खड़े हैं ऐसा हम असाम चाहते हैं और बीजेपी चाहती है RSS चाहता है कि असाम में आग लगे बाकी हिंदुस्तान में इसको ले जाओ बाकी हिंदुस्तान में आग लगे नफरत हो और 15-20 उद्योग पतियों को पूरा का पूरा फाइदा मिल जाए उनके नाम आप जानते हो उनके नाम जानते हो आप उनकी सोच है असाम लड़ाई करें असाम के अलग अलग लोग लड़ाई करें और उनके 15-20 जो मित्र हैं अने लंबानी ऐसे मित्र आपका पूरा का पूरा पूरा पैसा लूट कर चले जाए भाई और बेनों हिंदुस्तान का किसान असाम का किसान दिन बर होता है आत्म हत्या करता है असाम में लाकों लाकों स्टूडन्स बैंक लोन लेते है उनके माता पिता रोस काम करके उस बैंक लोन का पेमन्ट देते है हर प्रदेश में लाकों युवा एजुकेशन लोन लेते है मैं आप से सवाल पूछना चाता हूँ और असान के हर युवा से पूछना चाता हूँ नरेंद्र मोधी पिछले चार साल में पंदरा लोगों का युवा और साड़ें तीन लाग करोह माव कर सकता है अन्रे लंबाने का पैंटालइस हजार करोह माव कर सकता है पिजय मालिया 10 Haazar करोह Рupai noc ललित मोधी नीरफ मोधी 13,000 करोह और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ अगर टीन लाग पचास चारज क्रों रुपे नरेंड मोदी कि 15 लोगों को माफ कर सकता है तो असाम के युवाओं के एद्यूक्रेशन लोन क्यों निमाफ कर सकता है असाम के किसान का कर्णा मफ की निकर सकता है कभी उन्होंने नहीं किया हमारी तीन सरकारे बनी मध्यप्रदेश राजिस्तान चत्रिसगार पंद्रा साल से वहां मध्यप्रदेश में किसान का कोई काम नहीं हुआ हमने साफ कह दिया था देखिए दस दिन लगेंगे दस दिन के अंदर मध्यप्रदेश राजिस्तान के किसान का करदा माफ हो जाएगा बीजप्रदेश राजिस्तान के सबने नहीं हो सकता पैसा नहीं है और मैं आपको खुशी से कहना चाहता हूँ दस दिन नहीं लगे दो दिन के अंदर तीनों स्टेट का करदा माफ हो गया बीचे भी कहती है पैसे की कमी है बाई और बेहनों अगर पैसे की कमी थी तो 3,50,000 करोर पे करदा कैसे माफ हुआ मंद्रेगा नहीं चलाते भुजन का अधिकार नहीं देते मगर इन 15,20 उद्योग पतियों का एक के बाद एक, एक के बाद 1000 करोर रुपे करदा माफ करते है मैंने साफ कह दिया है इस बार 2019 में कॉंग्रिस पार्टी एतिहासिक काम करने जा रही है हमने आपको सफेद करांती दी हरी करांती दी लिब्रलाइजेशन दिया, कम्प्यूटर रेवलूशन दिया, मन्रेगा दिया, भोजन का दिकार दिया हम जूटे गाइदे नहीं करते हैं मैं यहाँ आकर मोधी जी जैसे जूट नहीं बोलूँगा मैं आपसे नहीं कहूँगा कि हर बैंक अकाउंट में मैं 15 लाग रुपए डालूँगा 15 लाग रुपए कहा था, कुछ दिन पहले पार्लिमेंट के आखरी दिनों में प्यूश गोएल जी भाशन देते हैं भाशन देते हैं, उन्होंने बजट में कुछ कहा BJP के लोगों ने धडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड सोचा बड़ा काम किया होगा मैंने खारगे जी से पूचा भहिया इन्होंने क्या किया खारगे जी कहते हैं अनाउंस्मेंट किया है कि हिंदुस्तान के किसान को हर रोज 17 रुपए देंगे अनिर लंभानी को 45,000 करो रुपई निरफ मोदी में 35,000 करो रुपई और हिंदुस्तान के किसान को परिवार को परिवार को 17 रुपए दिन के मतलब 3.5 रुपए एक व्यक्ति को और उदर भीजेंगे कि लोग धड़ा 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 ताली बजा रहे हैं अधिस्टान के खिसान को साड़े तीन रुपए देते हो ताली बजा तो पांच मिनट के अब कॉंग्रेस पार्टी बताएगी अब कॉंग्रेस पार्टी समझाएगी ताली कैसे बजेगी अब आप सुनिए देखिए हमने निन्ने ले लिया है 2019 में जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी चुनाव जीतेगी और वह होने वाला है मैं आपको बता रहा हूँ, 2019 में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनी है, यहाँ पर सब की सब लोकसावाशीट आ रही है जैसे ही हमारी सरकार बनेगी, कॉंग्रेस पार्टी मिनमम इंकम गैरंटी लागू कर देगी मिनमम इंकम गैरंटी का मतलब हर व्यक्ति को साड़े तीन रुपए देने का नहीं गैरंटी करके हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में सीधा डाइरेक्ट कॉंग्रेस पार्टी पैसा डालेगी कोई फरक नहीं पड़ेगा, अगर वो हिंदुस्तानी है और अगर वो गरीब है, क्या है वो असाम का हो, किसी भी प्रदेश का हो, अरुनाचल का हो, यूपी का हो, बियार का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी जात का हो, कोई फरक नहीं पड़ता है अगर वो हिंदुस्तानी है अगर वो इस जंडे का है उसको उसके बैंक अकाउंट में डारेक्ट पैसा मिलेगा ये कॉंग्रेस पार्टी ने निन्ने ले लिया है जब से 2014 में नरेन रमोदी जी की सरकार आई और यहां असाम में अरुनाचल में बीजेपी की सरकारें आई उस दिन से उन्होंने आपकी हिस्ट्री पर आपकी कल्चर पर आक्रमन शुरू कर दिया है और मैं यहां पहले ही कहना चाहता हूँ देख लीजिए अच्छी तरह सुन लीजिए और नागपुर के लोग भी सुन ले मोहन भगवत सुन ले नरेंद्र मोदी जी सुन ले चोकिदार सुन ले कॉंग्रेस पार्टी नौर्थीस के इतिहास पर नौर्थीस के भाषाओं पर आपके कल्चर पर आक्रमन नहीं होने देगी कॉंग्रेस पार्टी नौर्थीस के हिस्ट्री को कल्चर को बचा कर रखेगी हम आपकी कल्चर की रक्षा करेंगे और हम बीजेपी नरेंद्र मोदी मोहन भगवत को मूँ तोड जवाब देंगे एक के बाद एक आपसे चीना गया है आपको याद होगा कॉंग्रेस पार्टी ने असैंप को स्पेशल स्टेटस दिया था याद है आपको याद है ना नरेंद्र मोदी आरेंसेज बीजेपी ने आपसे स्पेशल स्टेटस छीना सही बात है और मैं आपको इस स्टेट से कह रहा हूँ जैसे ही Congress Party वापिस आईगी आपको Special Status वापिस मिलेगा लेओ हिंदुस्तान के सामने सबसे बड़ी समस्या रोज़गार की है जहां भी हम जाते हैं देश में पूछते हैं महराश्रा में, असाम में, नौर्थीस्ट में, बियार में, उत्तर प्रदेश में हिंदुस्तान के किसी भी युवा से पूछो, चाह करते हो नरेंद्र मोधी के हिंदुस्तान में जवाब आता है कुछ नहीं करते हैं वह उज़र नरेंद्र मोधी बेक इन इंडिया की बात करते हैं स्टार्टप इंडिया मेक इन इंडिया सिट आउन इंडिया दाइदे को इंडिया जहां भी जाते भाशन करते हैं पता लगता है कि पूरे हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी जी साल में एक लाक युवाओं को रोजगार दे पते हैं डिन में 450 युगाँ को नरेंद मोदी रोजगार देटे है मगर टेलवेजन के आपको हर रोज मेक एन इंडिया, मेक आइन इंडिया, मेक इन इंडिया दिखाई देगा यहां पहले North East Industry Policy होती थी Industry promotion policy होती थी BJP सरकार ने इसको आपके हाथों से छीना इसको कॉंग्रेस पार्टी रिस्टॉर करके दे देगी जो आपका पहले रोजगार का काम होता था इंडस्ट्रियल डिवेलप्मेंट का काम होता था उसको इन्होंने रोका असाम के युवाँ को जबर्दस चोट पहचाई हम एक बार फिर आपको रोजगार देने का काम शुरू कर देंगे इंडस्ट्रियल पॉलिसी लागू कर देंगे जो आपके पेपर मिल्स बंद किये गए बंद पड़े हैं जागे रोड और काचर के पेपर मिल्स उनको हम कोल के दिखा देंगे